हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपम, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में lachha paratha बनाएँगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको चाय के साथ खा सकते हैं या फिर अचार के साथ या फिर ऐसे ही खा सकते हैं। चलिए बनाते हैं। दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी। अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए जिससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए पराठा बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले गेहूँ का आटा ले लेते हैं। हमने गेहूँ का आटा ले लिया और अच्छे से छान लिया है। अब हम एक छोटी चम्मच अजवाइन ले लेते हैं। इस तरह से क्रश करके डाल देते हैं। अब एक छोटी चम्मच कस्तूरी मेथी डाल देते हैं। आधी छोटी चम्मच सफ़ेद नमक, दो छोटी चम्मच तेल। अब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमने मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से आटा गूँथ लेते हैं। इसको बहुत सॉफ्ट और बहुत हार्ड नहीं गूँथना है, नॉर्मल ही गूँथना है। देखिए हमने आटा गूँथ लिया है। अब इस तरह से आटे को कर लेना है। ऐसा करने से लेयर्स बहुत अच्छे से खुलती हैं पराठा की। अच्छे से चिकना कर लेते हैं। अब हम ढक के तीस मिनट के लिए रख देते हैं। अब हम मसाला तैयार कर लेते हैं पराठे का। उसके लिए एक कटोरी ले ली है। अब आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच बुकनू, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच काला नमक। अब हम सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारा मसाला तैयार हो चुका है, कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसको एक साइड में रख लेते हैं। अब हम आटा ले लेते हैं। आधा घंटा हो चुके हैं और हमारा आटा अच्छे से सेट हो चुका है। देखिए आटे पे अच्छे से बूंदें आ चुकी हैं। अब हम एक बार फिर अच्छे से चिकना कर लेते हैं। अब हम छोटे छोटे पीसेस कर लेते हैं। नॉर्मल पराठा से थोड़ा सा बड़ी लोई काटनी है। अब हम अच्छे से चिकना कर लेते हैं। उसके लिए एक पीढ़ा ले लेते हैं। चिकनी सी लोई बना लेते हैं। देखिए ऐसे करने से पराठा बहुत अच्छे से बनता है।
अब हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेते हैं। एक्स्ट्रा आटा झाड़ देते हैं। अब हम अच्छे से बेल लेते हैं। जैसे नॉर्मल रोटी बेलते हैं उतना पतला बेलना है। देखिए हमने बेल लिया है। अब हम घी लगा देते हैं पूरे पराठे पे। आप तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए हमने घी लगा लिया है। अब हम जो मसाला तैयार करके रखे थे उसको डाल देते हैं। इस तरह से स्प्रिंकल कर लेते हैं पूरे पराठे पे। अब हम हरी धनिया पत्ती डाल देते हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पराठे में। देखिए अब इस तरह से पराठे को करना है। एक तरफ से ऐसे पकड़ लेना है, ऐसे प्लेट बनाते जाना है, जैसे हम लोग बचपन में फ़ैन बनाते थे कागज़ की। देखिए इस तरह से एक बार सीधा करना है, फिर उल्टा करके फिर उसके ऊपर रख देना है। अब एक तरफ से ऐसे गोल करके अंदर उंगली घुसा के रोल बना लेना है और बाकी बचे आटे को ऐसे ऊपर से दबा लेना है। इस तरह से उंगलियों से बढ़ा लेते हैं। अब हल्का सा सूखा आटा लगा लेते हैं। अब ऊपर से थोड़ी सी कलौंजी डाल देते हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और देखने में भी पराठा बहुत सुंदर लगता है। अब हम पराठे को हल्के हाथ से बेल लेते हैं। इसको हल्के हाथ से ही बेलना है जिससे परतें अच्छे से खुल जाएं। देखिए कितना सुंदर पराठा लग रहा है और हमने अच्छे से बेल भी लिया है। अब हम इसको एक प्लेट में रख लेते हैं। ऐसे ही दूसरा पराठा बना लेते हैं। इसको भी अच्छे से बेल लिया है। अब हम घी लगा लेते हैं पूरे पराठे पे। हमने घी लगा लिया है। अब हम ऊपर से मसाला स्प्रिंकल कर लेते हैं।
देखिए हमने मसाला भी डाल दिया है। अब ऊपर से हरी धनिया पत्ती डाल देते हैं। अब हम उसी तरह से पराठे को फोल्ड कर लेते हैं। देखिए एक बार ऐसे सीधा करना है, फिर उल्टा कर लेना है, फिर सीधा करना है, फिर उल्टा करना है। ये बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार बनाएंगे तो बार बार भी मन करेगा ये पराठा बनाने का। अब इस तरह से रोल करके गोल गोल पराठा बना लेना है। अब अच्छे से उंगलियों से बढ़ा लेते हैं। अब ऊपर से थोड़ी सी कलौंजी डाल देते हैं। अब हम अच्छे से बेल लेते हैं, हल्के हाथ से ही बेलना है। देखिए ये भी पराठा बना के हमने तैयार कर लिया है। अब हम तवा ले लिए हैं, तवा भी गर्म हो चुका है और पराठा सेकने के लिए डाल देते हैं तवे पे। अब हम पलट देते हैं। अब तेल लगा देते हैं पराठे पे और अच्छे से मीडियम आंच में पका लेते हैं। पराठे को उलट पलट करके सेंक लेना है अच्छे से। देखिए कितने अच्छे से लेयर से खुल रही हैं, कितना अच्छा लग रहा है पराठा। देखिए कितनी अच्छे से लेयर खुल रही हैं। हमारा पराठा सिक चुका है, क्रिस्पी हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे ही दूसरा पराठा भी सेंक लेते हैं। इसमें भी तेल लगा देते हैं, दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक सेंक लेते हैं। ऐसे ही सारे पराठे सेंक लेते हैं। देखिए कितनी अच्छे से लेयर्स खुल रही हैं। देखिए ये भी पराठा सिक चुका है। अब हम सारे पराठे बना के तैयार कर लिए हैं सेक के। देखिए कितने क्रिस्पी लग रहे हैं और कितने लेयर्स वाले बने हैं। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम ऊपर से थोड़ा सा घी डाल देते हैं। आप इसको अचार के साथ खा सकते हैं या फिर ऐसे ही खा सकते हैं। आपको अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।